दोस्तों हमारी एनिमल किंग्डम में एक से बढ़कर एक खतरनाक जानवर मौझूद है पर जब बात अगर जंगल करजा सेर की आती है तो उसकी जगा कोई नहीं ले सकता कहा तो ऐसा भी जाता है कि सेर का मुकापला कोई भी जानवर नहीं कर सकता पर आज हम आपको कुछ ऐसे जानवरों को दिखाने वाले हैं जो सेर को एक वार में ही मौद के खाट उतारते हैं तो दोस्तों आज के वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है तो चलिए वी वीडियो को इस्टार्ट करते हैं जीराफ दोस्तों जीराफ धरती का सबसेत ताकतवर जीव तो नहीं पर विसाल जीव जरूर होता है जिसकी हाइट इतनी ज्यादा होती है कि वह बहुत उचे-उचे पेडों की पतियों को असानी से खा लेता है यह जब कभी भी आपात मे भीड जाते हैं तो यह एक दूसरे पर अपनी गरतन से वार करते हैं पर सेरों द्वारा इनका सिकार करना मानो मौज से खेलने जैसा होता है क्योंकि इनकी हाइट और मजबूत पैद इनकी कापी मदद करते हैं अगर जीराफ की एक-एक सेर की खोपड़ी पर लग जाए तो उसकी खोपड़ी दो भागों में डिवाइड हो जाएगी सैद इसलिए एक अकेला सेर जिराफ से बिढ़ने की गलती कभी नहीं करता लेकिन इस सेर ने ये बहुत बड़ी गलती कर दी जिसका फल उसको आंज स्पोर्ट वही पर मिल गया जिसे आप वीडियों में देख सकत बीर दोस्तो भालू धर्ती पर मजूद सबसे ज़्यदा ताकत वार मानतारी जीव है जो सेर और वाग को आसानी से मार सकता है भालू का वजन और ताकत सेरों की ये पिक्चा लगवक तीन गुना से भी ज्यादा होता है और सेरों के सबसे घातकतियार यानि पंजे की लंब ताकत का अंदाजा तो आप लगा ही सकते हैं और भालू के सरीर पर बहुत ही ज़्यादा घने बाल होते हैं जिसका और सेर द्वारा उसके बदन को काट पाना बहुत ही ज़्यता मुश्किल होता है और सच इसलिए एक अकेला सेर भालू से बेंड़ने की गलती कभी नहीं कर क्योंकि एक जंगली भैसा सेर को आसानी से मार सकता है जिसका प्रूप इस वक्त आपको स्कीन पर दिख रहा होगा भैसे की ताकत सेर से चार से पांच गुना ज्यादा होती है और जंगली भैसे के सिंग इतने मजबूत होते हैं कि सेर को अपनी सिंग में फसा कर दूर तक इनमें फर्क बस इतना होता है जिस सेरो के पेक्षा भैसों में साहस और ग्रिनिटी की बहुत कमी होती है वरना इन सेरो के क्या मजाल जो एक भी भैसे को मार सके मगरमच दोसों जहां सेर जंगल का राजा होता है तो वही मगर पानी का और मगरमच की ताकत का अंदाज़ा इसी बात से लगा सकते हैं कि हर साल 50 से ज़्यादा अफरीकी सेरों को अपना सिकार बना लेते हैं मगरमच अपने ताकत और जबुड का इस्तमाल नदी में पानी पेने आये जानूरों को किसी खिलोने की तरह चेंड़े फांड़े के लिए करता है और साइद इसलिए सेर ज के लिए मगरमच का मुकाबला हो तो इससेर की मौत बेलकुल तया है डाइगर दोस्तों सिर भले ही जंगल का राजा होता है और वह किसी भी मामले में टाइगर की बराबरी नहीं कर सकता क्योंकि बागों की हाइट वजन और बाइट फोर्स ये सभी सेरों से बहुत ही ज़् जो सेर को किसी भी एंगल से पल भर में चीट फाड कर रख सकता है और मामला अगर एक बाग और एक सेर की बीच की हो तो बेसक बाग ही जीतेगा और हम नहीं ये आकड़े कह रहे हैं क्योंकि जब जब बाग और सेर अकेले-अकेले आपस बिड़े है तो उनमें जीत बाग ही हुई है और टाइगर की थाकत का अंदाजा आप इसी बाज से भी लगा सकते हैं कि जहां सेर भैसे का सिकार करने के लिए पूरे जुंड को सास ले जाता है तो इस बाग अकेले इन भैसों का सिकार बड़ी असानी से कर लेता है एली फ्रेंड, दोस्तों आपने किसी बीडियो में कई बड़ सेरु के जुंड को हाथी के बच्चे पर हमला करते हुए देखा होगा क्योंकि सेरु के पाथ इतने हिम्मत कहा कि ये किसी हाथी को सामने से चुनोती दे और अगर इन्होंने जोस में आकर ऐसा करने की गलती कर भी दिया तो इनका हाल वही होगा जो आपी समय स्क्रीन पर देख रहे है हाथी धर्ती का सबसे ताकतवर जीव हैं जिनके चलने मातर से धर्ती हिलने लगती है और अगर इनके पैरो के नीचे कोई जानवर आ जाए तो वो पलबर में चूर चूर हो जाए हाथीयों में ते जादा ताकत होती है कि एक पेड़ को उखाड़ कर पलबर में फेक सकते है तो इनके सामने सेर क्या चीज है यानि अगर एक सेर और हाथी का मुकाबला हो तो सेर का हारना पूरी तरह सकता है दोस्तो हम सभी या बात स् примकार करते हैं कि सेर जंगल का राजा होता है लेकिने ककेला सेर कभी भी पूरे जंगल पर राज नहीं कर सकता हम अपको बता दें कि सेर के एक समुं में 40 से भी जदा सदस से हो सकते है और सेर किसी राजा की तरह इनकी मेजवानी करता है पर बात अगर अकेले की हो ये इन सभी जानों का सिकार कभी भी नई कर सकता जिनके बारे में हमने अभी अभी बताया है दो तो अगर आपको हमारी बात गलत लगती है तो हमें कमेंट करके जुरूर बताईएगा और अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना भूले और ऐसी ही और वीडियो को देखने के लिए हमेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी दबा दे ताकि हमारी आगे आने वाले वीडियो की लेटेस्ट अब्डेट आपको तुरंत मिल जाए थाएंग पार वचिंग दिस वीडियो